धान खरीदी केन में नमी मापक यंद को लेकर किसानों में आक्रोष दिखने लगा है। उनका आरोफ है कि केन प्रभारी के लापरवाही के चलते नमी के नाम पर कटवती आम हो गई है। धान खरीदी में तरह तरह बहाने बनाये जा रही हैं। धान खरेदी केम में धान बेचने के लिए कड़ी मसकत करनी पड़ रही है। किसानों का यह भी आरोफ है कि केन पर नमी मापक यंत से धान के नम्यूनों को जाच करके धान में नमी बताया जा रहा है और रिजेट कर दिया जाता है वही कटवती देने पर खरीदा जा रहा है जानकारी केंसार तेली 78 के केंद प्रभारी द्वारा चार गाउ के धान नहीं खरीदे जा रहे हैं जिसके चलते चार गाउ के किसान आक्रोसित होकर धरना प्रदर्शन करने के लिए मजबूर है किसानों ने फढ़ मुंसी के खिलाब आज कांके कलेक्टर साइट पखांजूर SDM को लिखी सिकायत किया कौन से प्रभारी से है आपके पट्टा का आधा पट्टा के धान ओ देगा और आधा आप दोगे यह बोल रहा है यह बोल रहा है यह बोल रहा है अभी टोकन काटना चलू है और 27 तारिक के पहले सभी लोगों का टोकन दे दिया जाएगा करीबन देर सो किसान बचा हुआ है 14 दिन बचा है लेने के लिए इते कम समय में किसानों को पूर्ति हो जाएगा सब्सक्राइब जादा मात्रा में खरीदी के लिमिट को बढ़ाना पड़े तो बढ़ाया जाएगा सब्सक्राइब किसान को परिशान करा द्धन पवारी वाले क्या बोला चाहेंगे आप अभी दो आदमी सिकायत कि मेरे पास कि मेरे से धान ज्यादा ले लिया मेरे नाम से पट्टे में च अब इस प्रकार का अगर वो किया होगा तो ऐसे फड़ प्रभारी को हटा देना मुझे को फड़ प्रभारी के साथ एक नाम सामने आरा परेश नाम का जो साथे रहता है और मन-मन कर रहा है अकि नियम है किस कराने का नई सहायक के रूप में क्या है धान खरीती का एक आदम अगर गलत करता है तो फड़ प्रभारी की ही जवाबदारी